Intrinsic and extrinsic semiconductor, नैज व अपद्रव्यी अर्धचालक। तो यहाँ पर Semiconductor जो होते हैं वो दो टाइप के होते हैं। Intrinsic वाला जो पार्ट होता है वो केवल और केवल टेम्परेचर से रिलेटेड होता है। इसका ये मतलब है कि Intrinsic Semiconductor में ऊपर वाला बैंड है कंडक्शन बैंड, चालन बैंड, नीचे वाला बैंड है वैलेंस बैंड, संयोजकता बैंड। तो यहाँ पर जब हम टेम्परेचर रेज करते हैं तो नीचे से जो इलेक्ट्रॉन है वो इस गैप को पार करके ऊपर पहुँचते हैं। ऊपर जब इलेक्ट्रॉन चले जाते हैं तो पीछे पीछे इलेक्ट्रॉनों की कमी हो जाती है और उन कमी को हम कहते हैं होल। जाहिर सी बात है कि जितने इलेक्ट्रॉन ऊपर जाएंगे उतने ही पीछे होल बनेंगे। तो इस कंडीशन में जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है उतने ही नंबर ऑफ होल्स रहते हैं। तो ये number of electrons per unit volume है, ये number of holes per unit volume यानी एकांक आयतन में होलों की संख्या और एकांक आयतन में इलेक्ट्रॉनों की संख्या, ये दोनों बराबर होते हैं इस प्रकार के अर्धचालक में जिनमें केवल और केवल टेम्परेचर की वजह से इलेक्ट्रॉन और होल्स बन रहे हैं या फिर फ्रीली मूव कर रहे हैं। इन दोनों का प्रोडक्ट लेते हैं, या तो या तो वो एन आई का स्क्वायर होगा या फिर वो पी आई का स्क्वायर होगा, क्योंकि दोनों बराबर हैं। ये जो बीच में लेवल है ये कंडक्शन बैंड का सबसे लोवेस्ट लेवल जो है उसे अपन ई सी से डिनोट करते हैं और वैलेंस बैंड का जो हाईएस्ट लेवल है उसे अगर ई वी से डिनोट करते हैं तो इन दोनों लेवल के बीचों बीच एक लेवल होता है जिसे कहते हैं ई एफ, और ये होता है फर्मी ऊर्जा स्तर, Fermi energy level. Fermi energy level basically high T is equals to zero kelvin पर, इसका डेरिवेशन तो मैंने नहीं करवाया है कि ये दोनों के बीच में कैसे आता है, मतलब जो ई एफ होता है इसका फॉर्मूला होता है E C plus E V upon two, तो ये इन दोनों के बीच में सेंटर में आता है। ये बेसिकली इलेक्ट्रॉन के हाई हाईएस्ट वो लेवल जिसके ऊपर के लेवल खाली होते हैं और इसके नीचे के लेवल सारे भरे हुए होते हैं at T is equals to zero kelvin पर, उस लेवल को रिप्रेजेंट करता है। तो बेस यहाँ तो वैसे बैंड गैप है, ये ये जो गैप है इस गैप में इलेक्ट्रॉन नहीं रह सकता है, फिर भी ये लेवल यहाँ पर आ रहा है। तो ये लेवल यहाँ ये नहीं बता रहा है कि इलेक्ट्रॉन इसके अंदर आएगा, नहीं, ये उस टाइम इलेक्ट्रॉन के यहाँ पाए जाने की प्रोबेबिलिटी बता रहा है, जो कि प्रोबेबिलिटी जो होती है किसी नॉर्मल टेम्परेचर टी पर फर्मी लेवल वो होता है जहाँ पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी फिफ्टी परसेंट होती है। तो किसी नॉर्मल टेम्परेचर टी पर एक्चुअल में क्या होता है, जब हम कोई टेम्परेचर टी रखते हैं तो नीचे से कुछ इलेक्ट्रॉन निकल के ऊपर चले जाते हैं, तो कुछ इलेक्ट्रॉन्स ऊपर भी मिल रहे हैं, कुछ यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई। तो ओवरऑल इन दोनों की पूरी रेंज में जब इलेक्ट्रॉन की पाए जाने की प्रोबेबिलिटी निकालते हैं तो वो सेंटर में प्रोबेबिलिटी आती है फिफ्टी परसेंट, ठीक है। इस वजह से यहाँ पर फर्मी लेवल को अपन ने यहाँ पर ड्रॉ किया है। It doesn't mean कि वो इस वर्जित ऊर्जा अंतराल में यहाँ यहाँ पर इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे, नहीं, वो लेवल यहाँ नहीं बता रहा है, it just representing the probability. तो यहाँ पर Extrinsic Semiconductor दो टाइप का होता है, एन टाइप और पी टाइप। एन टाइप के अंदर क्या होता है कि सपोज हमने कोई Semiconductor लिया है जिसमें केवल जर्मेनियम के एटम है, जर्मेनियम की संयोजकता होती है प्लस फोर, ठीक है, यानी कोई भी जर्मेनियम जो होता है वो अपने आसपास के चार जर्मेनियम के साथ बॉन्ड बना रहा है और सबके पास चार चार है क्योंकि उसको चार इलेक्ट्रॉन और चाहिए अपना शेल कंप्लीट करने के लिए, तो ये दोनों इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करते हैं एक दूसरे के साथ, तो सबके बाहर के इलेक्ट्रॉन काम में आ गए। अब जब सेंटर वाला जर्मेनियम एटम है इसको रिप्लेस किया जाता है किसी इम्प्योरिटी से, और वो इम्प्योरिटी सपोज करो फिफ्थ ग्रुप की हो। फिफ्थ ग्रुप के अंदर कौन कौन से एलिमेंट आते हैं, फॉस्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी, इन सब की वैलेंसी होती है प्लस फाइव।
इन सब के बाहरी कोश में इलेक्ट्रॉन होते हैं पाँच। तो अगर किसी जर्मेनियम के एटम को आर्सेनिक से रिप्लेस कर दिया जाए तो वो क्या करेगा, उसके चार इलेक्ट्रॉनों को तो वो इन चार जर्मेनियम के साथ शेयर कर लेगा, उसका पांचवा इलेक्ट्रॉन बिल्कुल फ्री रह जाएगा। तो ये होता है फ्री इलेक्ट्रॉन। अब हर एक आर्सेनिक के एटम से हमें एक फ्री इलेक्ट्रॉन मिल रहा है, तो इसमें अगर हम आर्सेनिक के एटम्स और ज़्यादा मात्रा में मिलाएं तो हमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या में बहुत ज़्यादा वृद्धि मिल जाएगी। तो उस कंडीशन में जो डायग्राम होगा एनर्जी लेवल का वो क्या हो जाएगा, ई एफ ऊपर शिफ्ट हो जाता है। क्यों? क्योंकि ई एफ की इनडायरेक्टली जो डेफिनेशन होती है वो होती है कि ये वो लेवल होता है जिसके ऊपर इलेक्ट्रॉन नहीं पाए जाते टी बराबर जीरो केल्विन पर, ठीक है। टी बराबर जीरो केल्विन पर ये वो लेवल होता है जिसके ऊपर के लेवल सारे खाली और नीचे के लेवल सारे भरे हुए। तो क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ गई तो जो लेवल ई एफ था, क्योंकि ई एफ क्या रिप्रेजेंट कर रहा था, वो लेवल जिसके नीचे के सारे लेवल भरे हुए होंगे इलेक्ट्रॉनों से, तो इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो जाएंगे तो नीचे के ज़्यादा लेवल मिलेंगे और ज़्यादा लेवल नीचे आएंगे तो ये लेवल ऊपर शिफ्ट हो जाएगा। इस वजह से पहले ये सेंटर में था Intrinsic के केस में, अभी थोड़ा सा ऊपर शिफ्ट हो गया, तो इस केस में ये ऊपर शिफ्ट हो जाता है। पी टाइप में क्या होता है, पी टाइप में जो जर्मेनियम का सेंटर वाला एटम था उसे हम एक ऐसे एटम से रिप्लेस करते हैं जिसकी वैलेंसी तीन हो, यानी उसके बाहरी कोश में तीन ही इलेक्ट्रॉन हो। और ये होता है जब थर्ड ग्रुप की कोई इम्प्योरिटी अपन मिलाते हैं तो थर्ड ग्रुप की इम्प्योरिटी में आता है बोरोन, इंडियम, गैलियम एटसेट्रा, ठीक है। तो सपोज यहाँ पर बोरोन है तो तीन ही इलेक्ट्रॉन है, तो तीन जर्मेनियम के साथ तो वो शेयर कर लेगा। चौथे के लिए ये जर्मेनियम का इलेक्ट्रॉन तो अपना जर्मेनियम ने तो शेयर कर लिया, पर बोरोन के पास इलेक्ट्रॉन ही नहीं है, तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की कमी होती है जिसे हम कहते हैं होल। तो इस कंडीशन में जितने ज़्यादा हम बोरोन एटम मिलाएंगे उतने ही ज़्यादा होल बन जाएंगे, और होल का मतलब इलेक्ट्रॉनों की कमी हो जाना। और जब इलेक्ट्रॉनों की कमी हो जाएगी तो जैसा मैंने कहा था कि फर्मी लेवल के नीचे वाले सारे लेवल इलेक्ट्रॉनों से भरे हुए होते हैं और ऊपर वाले सारे लेवल खाली होते हैं। अब क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की कमी हो गई तो कमी होने की वजह से ये फर्मी लेवल नीचे की तरफ शिफ्ट हो जाएगा, क्योंकि कम इलेक्ट्रॉन होंगे तो कम लेवल भरे हुए मिलेंगे, कम लेवल भरे हुए मिलेंगे तो ये नीचे शिफ्ट हो जाएगा। इसकी वजह से यहाँ पर फर्मी लेवल वैलेंस बैंड के जस्ट ऊपर होता है, ना कि सेंटर में। तो तीनों टाइप के Semiconductor क्लियर होंगे। Intrinsic में ये बिल्कुल सेंटर में होता है, और Extrinsic में अगर एन टाइप है तो ये सेंटर से ऊपर होता है, और पी टाइप है तो ये सेंटर से नीचे होता है।